पटना के पारस हॉस्पिटल में एक महिला के साथ दुष्कर्म करने की कोशिश और उसके बाद उसकी मौत के मामले में पीड़िता की बेटी के द्वारा लगाए गए आरोप पर शास्त्री नगर थाने की पुलिस और जिलाधिकारी पटना के द्वारा बनाई गई तीन सदस्यीय कमेटी जहां जांच तेज कर दी है, वहीं अस्पताल प्रशासन इसकी लीपापोती में जुट गई है। अस्पताल प्रशासन थाने में दर्ज प्राथमिकी वापस लेने की मांग कर रही है। सूत्रों के हवाले से जो खबर मिली है उसके मुताबिक शास्त्री नगर थाने की पुलिस ने अस्पताल में लगे सीसीटीवी फुटेज की जांच सोमवार को की, जिसमें यह पाया गया कि 17 मई की देर शाम यानी जिस दिन महिला ने दुष्कर्म करने का आरोप लगाई, उस दिन आईसीयू वार्ड में नौ महिला नर्स ही अंदर गई है। खबर यह भी है कि पुलिस ने आईसीयू में तैनात सभी नर्सों का बयान भी दर्ज की है, जिसमें उन लोगों के द्वारा बताया गया कि रात 10 बजे के आसपास महिला कैथेटर और मास्क निकाल दी थी और अजीब हरकतें करने लगी थी, जिसके बाद उसका पैर हाथ बांध दिया गया था। वहीं डॉक्टर प्रणताव दास और डॉक्टर प्रकाश सिन्हा का भी पुलिस ने बयान दर्ज की है। डॉक्टर ने भी आरोप को गलत बताते हुए कहा कि उसकी मौत के पीछे डॉक्टर ने कोई लापरवाही नहीं की है, उनकी स्थिति बेहद खराब थी। जबकि जिलाधिकारी के द्वारा गठित तीन सदस्यीय टीम की भी जांच जारी है, उनके द्वारा फिलहाल कोई खुलासा नहीं किया गया है। मालूम हो कि दो बिंदुओं पर जांच कमेटी और पुलिस जांच कर रही है, जिसमें पहला दुष्कर्म का मामला है तो दूसरा जानबूझकर हॉस्पिटल प्रशासन द्वारा सही से इलाज नहीं किया जाने का, जिसके कारण महिला की मौत हो गई। गौरतलब है कि मुख्यमंत्री Nitish kumar के पैतृक आवास नालंदा जिले के कल्याण बिघा की रहने वाली एक महिला कोरोना पॉजिटिव पाई गई थी। बेहतर इलाज के लिए उसकी बेटी ने 15 मई को पटना के पारस हॉस्पिटल में भर्ती कराई थी। 18 मई की सुबह बेटी को उसकी मां ने बताई कि हॉस्पिटल के कुछ स्टाफ बीती रात उसके साथ दुष्कर्म किया, जिसे बेटी ने मोबाइल में रिकॉर्ड कर सोशल मीडिया पर डाल दी थी। देखते ही देखते मामला हाईलाइट हो गया। मीडिया और पुलिस का दबाव बढ़ने लगा। 18 मई की शाम उसे वेंटिलेटर पर रख दिया गया और 19 मई की सुबह उसकी मौत हो गई। जानकारी यह प्राप्त है कि अस्पताल प्रशासन किसी प्रकार से इस मामले को रफा दफा करने की कोशिश कर रही है। इसके लिए पुलिस के आला अधिकारियों तक से बात की जा रही है, क्योंकि इस मामले से अस्पताल की काफ़ी फजीहत हुई है। देखना होगा कि इस घटना में मुख्यमंत्री के पैतृक गांव की रहने वाली महिला को न्याय मिलता है या नहीं। लाइव इंडिया के लिए पटना से अजित के साथ अनिरुद्ध की रिपोर्ट।